तो हमारा सूत्र चल रहा है कृण्वे जनता मकारांत कृत तदंत शब्द रूप अव्यय होता है, है? और एजंत कृत तदंत शब्द रूप अव्यय होता है। एजंत कृत के उदाहरण मैंने बहुत सारे दिए थे, आपको पता है? कौन से सूत्र में ज़्यादा हैं एजंत कृत? वो वहाँ पर तीसरे अध्याय के चौथे पाद में ना बहुत सारे हैं, तो उनको एजंत कृत कहते हैं। वो तदंत शब्द रूप अव्यय बनेंगे, जैसे प्रई, प्रई उदाहरण है ना, ये एजंत कृत में आ जाएगा। ए ओ आई औ एजंत कृत के उदाहरण है। तो तदंत शब्द रूप मानी प्रयई जो है ये अव्यय बन जाएगा, हैं। रोहिष्यई अव्यथिष्यई ये अव्यय हो जाएँगे, हैं। तो अगला सूत्र है कत्वा तो सुन कसुना, कत्वा च तो सुन च कसुन च। कृण्वे जनता से ही कर लेते अव्यय, ये सूत्र क्यों बनाना पड़ रहा है? कत्वा तो सुन कसुना ये नया सूत्र क्यों बनाया, जब उसी से अव्यय तो उसी से बन जाएगा। कृण्वे जनता सूत्र अव्यय संज्ञा करता है या नहीं करता? करता है, तो वही कर देगा अव्यय। ये सूत्र बनाने की क्या आवश्यकता है धर्मेंद्र जी?
वहाँ तो मकारांत एवं एजंत का कर रहे हैं और यहाँ पे त्वा तोसुन और तसुन का भी करना चाहते हैं।
हाँ, कत्वा तो सुन कसुन का भी करना चाहते हैं ना, तो ये मकारांत नहीं हो जाएगा क्या? ये तो सुन मकारांत तो है, हैं?
मकारांत
तो क्या है, क्या है, कैसा है ये?
तो तोसुन एक प्रत्यय
तो सुन को मकारांत नहीं कह सकते क्या?
नकारांत है तो
अच्छा, ये तो अनुबंध लोप करके देखते हैं ना, अनुबंध लोप करके देखेंगे तो ये मकारांत नहीं है क्या? क्यों जी? तो सुन प्रत्यय जो है अनुबंध हटा करके मकारांत नहीं है क्या ये? अनुबंध लोप करने के बाद क्या प्रत्यय बचेगा? तोस रहेगा, तोस रहेगा।
हाँ सकारांत। और त्वा प्रत्यय जो है ये आकारांत रहेगा, ये तोष रहेगा और ये कसुन का
आकार सकारांत रहेगा।
अस रहेगा, है ना? तो कत्वा प्रत्यांत, तोषुन प्रत्यांत और कसुन प्रत्यांत जो शब्द रूप होते हैं, वे अव्यय होते हैं। ठीक है? जैसे क्री धातु से क्त्वा प्रत्यय किससे आता है क्त्वा प्रत्यय? समान कर्तिकयो पूर्व काले समान कर्तिकयो का समास बताओ, आप बताओ।
समान समान कर्ता ययो।
हाँ जी। हाँ। समान कर्ता ययो आएगा क्योंकि समान कर्तिकयो शब्द है। अब द्विवचन है, इसलिए जो है कर्ता ययो बोलना पड़ेगा, यस नहीं बोलना पड़ेगा। समाना कर्ता यस क्यों नहीं बोलना पड़ेगा?
क्योंकि द्विवचन में
समान कर्तिकयो पद है अपने पास। यदि समान कर्तिकस्य होता ना, तब जो है समाना कर्ता यस्य बोलना पड़ता।
एक ही क्रिया उससे की जाती।
यदि समान कर्तिकस्य पद होता तो उसका विग्रह हम ये करते, समाना कर्ता यस्य। पर ये तो है नहीं ना, मैं तो एक काल्पनिक शब्द बोल करके उसका विग्रह करके बता रहा हूँ। हैं? समान कर्तिकस्य पद होता तो क्या विग्रह करते, ये बता रहा हूँ। क्या करते? समाना कर्ता यस्यति समान कर्तिक, तस्य समान कर्तिकस्य, ऐसा बनेगा। और जब हम समान कर्तिकों का विग्रह करेंगे तो समाना कर्ता ययो, ये विग्रह बहुव्रीहि का सीखना पड़ेगा। ययो तौ समान कर्तिकौ और फिर तयोः। समान करता है जिन दो धातुओं का, वे धातु समान कर्तिकौ कहलाएँगी। तयोः, हैं? समान कर्तिकयो शब्द है ना? बहुव्रीहि समास के 500 उदाहरण यदि आपने अपने मन के सामने से निकाल दिए समझ करके, तो बहुव्रीहि समास पक्का हो जाएगा। ज्यादा नहीं, 500 उदाहरण केवल आप अपने मन के सामने सर कितने, ये तो आते ही रहते हैं, 500 कोई ज्यादा थोड़ी है। रोजाना यदि 10 भी यदि आप पकड़ लो कि 10 उदाहरण मुझे अपनी कॉपी में लिखने हैं, हैं? पचास दिन में पाँच सौ हो जाएँगे। और सारी ज़िंदगी के लिए एक काम मतलब एक धरती जो है जीत ली जाएगी, आपके कब्जे में आ जाएगी एक धरती। कोई ये कठिन बात थोड़ी है, पर ये मन में बैठनी चाहिए कि ये चीज़ बहुत तक, तकलीफ़ दे रही है, इसी को देखना है। ऐसे मन में आना चाहिए कि ये चीज़ जो है क्यों नहीं पकड़ में आ रही है, इसी को पकड़ना है। जो ज़्यादा शक्तिशाली चीज़ हो उसके लिए कब्जा करने के लिए ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है। जैसे स्वामी जी ज़्यादा ताकत लगा रहे हैं पूरे स्टेट को काबू कर, उनके विचार को बदलने के लिए ज़्यादा ताकत लगानी पड़ रही है ना। तो आप लोगों को भी मन में ऐसे बैठना चाहिए।
गुरु जी जो आपने ये वाला समास किया था समान कर्तृकस्य यदि ये होता तो इसका विग्रह वाक्य बनता समाना करता समाना क्यों बनता गुरु जी?
कर्ता तो समान है, कर्ता यस्य। वो जो पद है ना, समान कर्तिकस्य पद है तो समान कर्तिकस्य बोला। जैसे प्राप्तोदक शब्द है, प्राप्तम उदकम यम ग्रामम, प्राप्तोदक ग्राम, अब द्विवचन में करो, प्राप्तम उदकम यौ ग्रामौ, प्राप्तोदकौ ग्रामौ, फिर बोलो बहुवचन में प्राप्तम उदकम यान ग्रामान, प्राप्तोदका ग्रामा, ये तो पुल्लिंग में हो गया। फिर आप बोलो नपुंसकलिंग में प्राप्तम उदकम यन नगरम, प्राप्तोदकम नगरम, प्राप्तम उदकम ये नगरे, ते प्राप्तोदके नगरे, प्राप्तम उदकम यानि नगराणी, तानी प्राप्तोदकानि नगराणी, ये नपुंसकलिंग हो गया। तीन तीन छह हो गए। फिर आप स्त्रीलिंग में ले आओ, प्राप्तम उदकम याम नगरीम, प्राप्तोदका नगरी, प्राप्तम उदकम ये नगर्यौ ते प्राप्तोदके नगर्यौ, प्राप्तम उदकम यह नगर्यः ताः प्राप्तोदका नगरिया। तीन तीन छः तीन नौ नौ हो गए ये। हैं? इस तरह से फिर तृतीया के अर्थ में बहुब्री है, द्वितीया के अर्थ में बहुब्री था। फिर तृतीया के अर्थ में बहुब्री का ऊढ़ा रथो येन, ऊढ़ रथो अनड्वान, ऊढ़ा रथो याभ्याम, ऊढ़ा रथो याभ्याम। जैसे द्विवचन में आएगा तो ऊढ़ रथौ अनड्वाहौ, ऊढ़ रथा यई ते ऊढ़ रथा अनड्वाहा, अनड्वान अनड्वाहो अनड्वाहा, अनड्वाह ऐसा बनेगा, अनड्वाह। ये हो गया पुल्लिंग में। फिर आपको यदि स्त्रीलिंग में बनाना है तो ऊड़ा रथो यया, ऊड़ा रथ यया गवा या यया महिष्या, जैसे महिषी होती है, भैंस को भी जोड़ देते हैं कई जगह। ऊढ़ रथा यया अश्वतरिया, ऊढ़ रथा रथा आएगा फिर। ऊढ़ रथा अश्वतरी, ऊढ़ रथो याभ्याम अश्वतरीभ्याम, ऊढ़ रथ है, रथ के अनुसार आएगा ना। ये तो बहुब्रीही का तो करना पड़ेगा आपको। इस तरह से जैसे मैं बता रहा हूँ ना, ऐसे अभ्यास यदि किया ना अपने आप तो आपका पक्का होगा। तो ऊढ़ा रथा याभ्याम अश्वतरीभ्याम ते ऊढ़ रथे अश्वतर्यौ ऊढ़ रथ या भी अश्वतरी भी ताहा ऊढ़ रथा अश्वतरिया। ये स्त्रीलिंग हो गया। अब नपुंसकलिंग यदि करना है तो क्या आएगा? अब रथ है, उसके आगे अनडवान जोड़ा तो पुल्लिंग बना ऊढ़ रथा अनडवान। रथ है, उसको खींचने के लिए अश्वतरी जोड़ा तो स्त्रीलिंग शब्द बनेगा। अब उसको खींचने के लिए कोई नपुंसक जो प्राणी है, जैसे अनडवान शब्द तो पुल्लिंग है, अश्वतरी स्त्रीलिंग है, ऐसे ही कोई शब्द जो है प्राणी, नपुंसकलिंग प्राणी हो तो उसको आप जोड़ दीजिए रथ में और उसको आप खींच करके ले जाइए। ऊढ़ रथा येन गो युगलेन इति ऊढ़ रथम गोयुगलम। जैसे युगल शब्द मैंने बोल दिया तो वो नपुंसकलिंग हो गया ना। तो ऊढ़ा रथा येन गोयुगलेन तत् ऊढ़ रथम गोयुगलम ऐसा बनेगा। ऊढ़ा रथा याभ्याम गोयुगलाभ्याम ऊढ़ रथे गोयुगले ऊढ़ा रथा यई गोयुगलई ते तानी तानी ऊढ़ रथानी गोयुगलानी। इस तरह से। तो कितने बता दिए मैंने? नौ दूनी अठारह हो गए। इसी तरह से चतुर्थी विभक्ति के अर्थ में समास होगा। उपरिता पशु यस्मयी, लाया गया पशु जिसके लिए, उपरित पशु रुद्र। अब इसको द्विवचन बोलेंगे तो उपरिता पशु याभ्याम, यस्मयी याभ्याम ये भ्या बोलेंगे ना, याभ्याम द्विवचन में दीर्घ हो जाएगा। उपरित पशु रुद्रौ, उपरिता पशु येभ्या रुद्रेभ्या ते
पशुरुद्राः।
उपरित पशवाहा रुद्राहा तो तीन हो गए। इसी तरह से ये तो पुल्लिंग था, लाया गया पशु जिस रुद्र के लिए। ये जो है तीन शब्द हो गए। फिर ये तीन ही स्त्रीलिंग में और तीन ही नपुंसकलिंग में। जैसे उपरित पशु है जिस ब्राह्मण कुल के लिए तो उपरिता पशु यस्मई ब्राह्मण कुलाय तत्, अब यहाँ तत् आएगा। अब जैसे वहाँ बोल रहे थे उपरिता पशु यस्मई स, उपरिता पशु यस्मई स, और यहाँ आएगा उपरिता पशु यस्मई तत् तत् ब्राह्मण कुलम इति उपरित पशु ब्राह्मण कुलम।
पशु यस्मै तत्।
वहाँ उपरित पशु विसर्ग युक्त था पुल्लिंग में, यहाँ विसर्ग रहित होगा। उपरित पशु ब्राह्मण कुलम, उपरिता पशु याभ्याम ब्राह्मण कुलाभ्याम,
कुलाभ्यां पशु
ते उपरित पशु पशु पशुनी पशु पशुनी पशुनी तो उपरित पशुनी।
पशु।
पशु जो है, पुल्लिंग है तो नपुंसकलिंग कैसे हो गया? ऐसे कह रहे हो ना? कैसे हो गया? अब इसमें पशु का लिंग थोड़ी देखा जाएगा। अन्य पदार्थ नपुंसकलिंग है तो पशु का भी वही लिंग हो जाएगा। उपरित पशु शब्द का वही लिंग हो जाएगा।
नित्यं लिङ्गं यदि नित्य नित्यं नपुंसकलिङ्गे एव भवति चेत् तु तदापि अन्यपदार्थस्य तदनुसारमेव।
हाँ। हाँ अन्य पदार्थ के अनुसार लिंग होगा बहुब्री का। तो उपरित पशुर याभ्याम ब्राह्मण कुलाभ्याम ते उपरित पशुनी ब्राह्मण कुले, ऐसा बनेगा। उपरित पशु ये भ्या ब्राह्मण कुलेभ्या तानी उपरित पशूनी ब्राह्मण कुलानी, पशूनी ब्राह्मण कुलानी है, इस तरह से होगा। तो नौ हो गए, नौ एक नौ नौ दो अठारह, नौ तीन सत्ताईस हो गए हैं चतुर्थी विभक्ति तक। फिर पांचवी विभक्ति में नौ, छठी विभक्ति में नौ, सातवीं विभक्ति में नौ, कितने हो जाएँगे कुल? हैं? चौवन हो जाएँगे, नौ छेंगे चौवन, एक ही दिन में चौवन हो गए। और फिर इसी तरह से कोई एक और उदाहरण पकड़ लिया, उसके चौवन हो जाएँगे। इसी तरह से फिर एक और उदाहरण पकड़ लिया, उसके चौवन हो जाएँगे। हैं? तो कुछ दिन में ये 500 उदाहरण आपके मन के सामने से निकल गए तो पक्का हो जाएगा। हैं? फिर आपको ना स्वयं स्फुरणा होने लगेगी, कोई शब्द आएगा तो आप कहोगे इसमें बहुब्रीहि समास है या तत्पुरुष समास है, ऐसे आप विचार करने लगोगे। बहुब्रीहि समास में तो ये अर्थ निकलता है, तत्पुरुष में ये अर्थ निकलता है, तो आप निर्णय करोगे तत्पुरुष के अनुसार तो अर्थ ठीक जच नहीं रहा है, बहुब्रीहि करना चाहिए। इसलिए व्याख्याकार भी जगह जगह जहाँ जटिल होता है ना समास का अर्थ पता नहीं चलता है, तो व्याख्याकार कहते हैं कि इस पद में बहुब्रीहि है, इस पद में षष्ठी तत्पुरुष है, ऐसे बताना पड़ता है, नहीं तो वो पता नहीं चलता है।
मतलब कौन सा अर्थ लेना चाहिए हमारे को प्रकरण के अनुसार? कहीं जटिलता आ जाए तो बताना पड़ता है कि यहाँ बहुब्री है, यहाँ षष्ठी तत्पुरुष है। तो समास के ऊपर मैं इतनी चर्चा जो है आप लोगों को समान कर्तृक पद को लेकर के इतनी जो चर्चा की है, सूत्रों में से भी निकाल कर Prathmavrittih आपके पास शुरू से अंत तक बहुब्री बहुब्री एक बस ऐसी कॉपी बना लो जिसमें जहाँ बहुब्री आए वहीं लिख लिया, जहाँ बहुब्री आए उसी को लिख लिया, फिर आपका दिमाग में वो चीज़ें सेट हो जाएँगी कि अच्छा ये ऐसे इस तरह से ये व्यवस्था है, नहीं तो पता नहीं चलेगा। आप इसमें से देख देख करके भी उतारने लग गए ना, पुस्तक में देख देख करके भी आप अपने कॉपी में संचयिका में यदि उतारने लग गए तो आपका दिमाग जो है उसको ग्रहण कर लेगा, पकड़ लेगा। तो समान करता है जिन दो धातुओं का, उनमें जो पूर्व काल में वर्तमान धातु है, पूर्व काले वर्तमानात् धातो क्त्वा प्रत्ययो भवति। हैं? समान कर्तृक कौन सी विभक्ति? निर्धारण में षष्ठी भी हो सकती है, सप्तमी भी हो सकती है। निर्धारण में में से ऐसे निकाल रहे हैं। समान करता है जिन दो धातुओं का उनमें से, ठीक है, पूर्व काल में वर्तमान जो धातु उससे क्त्वा प्रत्यय होता है। जैसे भुक्त्वा व्रजति, अब देखिए दो धातुएँ हैं ना, एक ही करता है देवदत्त इनका, एक करता है तो समान करता है जिन दो धातुओं का। धातु तो शब्द है, धातु का कर्ता थोड़ी होता है, धात्वर्थ का होता है। समान करता है जिन दो धात्वर्थों का, उनमें से छांट रहे हैं। पूर्व काल में वर्तमान जो धातु, पूर्व काल में वर्तमान जो धातु उससे, तो ये पूर्व काल में पहले खाना खाता है फिर जाता है, ये कहा जा रहा है। वक्ता के ऊपर है कि पूर्व काल और बाद में काल उस किसको पूर्व बता रहा है किसको पश्चात बता रहा है। यूँ कहे वक्ता ये कहे कि जाकर खाता है, देवदत्वा व्रजित्वा भुंगते, हैं, व्रजित्वा भुंगते, घूम करके जा करके खाता है, तो उल्टा हो जाएगा। तो भुज धातु से क्त्वा प्रत्यय आया और ये लशक व तद्धिते और ये पुगंत लघुद से गुण हो जाएगा क्या? हाँ ये कित है ना? कंगति च, गित, कित और गित प्रत्यय को निमित्त मानकर एक के स्थान में गुण वृद्धि नहीं होते। फिर ये भुज, चौकू, झलके पर रहते चवर्ग को कवर्ग हो जाता है, भुग, त्वा। ये पर आर धातुक है या सार धातुक है बताओ? बताओ आर धातु का शेड वाला इटागम हो जाएगा भुक्तवा में? इटागम करता है ना आर धातु को वलादी हो, ये वलादी है ना? वल प्रत्याहार में तय आता है या नहीं आता है? तो ये जो है आर धातु का वलादी है, इटागम प्राप्त हुआ तो कैसे मना कैसे करेंगे?
एकाच संज्ञा
हाँ धातु पाठ से पता लगाया कि ये अनुदात्त है और एकाच का पता? हाँ एकाच तो दिख रहा है, एकाच है जिसमें एकाच और अनुदात्त जो है धातु पाठ में पड़ी है। धातु पाठ में कुछ धातुओं को उदात्त पड़ा है, कुछ को अनुदात्त पड़ा है। ठीक है ना? तो ये अनुदात्त धातु है, धातु पाठ से पता लगा। कुछ कैसी हैं? उदात्त। कुछ कैसी हैं? अनुदात्त। ठीक है? तो ये अनुदात्त है, इसलिए इटागम नहीं हुआ। चौकू से जय को गए हो गया और खरीचे से खर के परे रहते झलों को चर होता है तो ये गय को चर क हो गया। ये सूत्र भी यदि आप लोगों को आ जाए ना, ये जो कहीं करही लग जाता है, कहीं जलाम जसवंते, कहीं जसस तथोर दो, कहीं अभ्यास चर्च, कहीं स्तोस्तुनास्तु, कहीं षष्ठ छोटी, कहीं झ तरस्याम, ये छोटे छोटे सूत्र हैं आठवें अध्याय के। ये यदि आ जाएँ तो सिद्धियाँ बहुत ही जल्दी पकड़ में आएँगी। मैं अपना अनुभव बता रहा हूँ आप लोगों को। हम्म ये जो सूत्र हैं, कहीं खरीचे लग जाता है, कहीं चौकू लग जाता है, कहीं जो जसस तथोर दोदा, कहीं जलाम जस झसी, ठीक है? कुछ सूत्र हैं जो आठवें अध्याय में लगते हैं बार बार लगते हैं तो बार बार जो लगते हैं उनको निकाल करके देखना चाहिए। भुक्तवा व्रजती बन गया। इससे आगे स्वादुत्पत्ति होगी, भुक्तवा से आगे सु आएगा, हैं? और सु होने से अव्य संज्ञा हुई कत्वा तो सुन कर सुना अव्यदाप सुपा विभक्ति का लुक हो गया। अब बताओ यहाँ ह्रस्व नपुंस के प्रातिपदिक ह्रस्व क्यों नहीं हो रहा?
नपुंसक भी पढ़ा है ना?
हाँ।
तो नपुंसक नहीं है। तो अब इसकी अव्यय संज्ञा हो गई तो नपुंसक कैसे बनेगा?
नपुंसक, अव्यय नपुंसक नहीं होते
नहीं होते तो हैं पर यहाँ नहीं देख सकते।
क्यों नहीं देख सकते?
यहाँ से
यहाँ क्या दिक्कत है नपुंसक देखने में?
यहाँ विवक्षा ही नहीं है नपुंसक।
विवक्षा क्यों? हम तो करेंगे विवक्षा जो वहाँ पर जैसे नपुंसकलिंग ये है कि नहीं? अधि अधि ब्राह्मणी है जैसे। अब देखो यहाँ अधि ब्राह्मणी,
वो तो अव्यय भाव समास में स नपुंसकम ते नपुंसक।
तो अव्ययभाव समास जो है, अव्ययभाव समास भी अव्यय होता है ना? अगला ही सूत्र आ रहा है कि अव्ययभाव समास, अव्ययभाव समास अव्यय संज्ञक होता है, बताया? और अव्यय संज्ञा होकर के नपुंसकलिंग होकर के ये ह्रस्व हो गया।
जी।
हाँ जी, क्या उत्तर है? तो अव्ययभाव समास जो होता अव्यय होता है ना?
ये तो जी।
अगला ही सूत्र आ रहा है ना कि अव्ययभाव समास अव्यय होता है, और ये कहता है कत्वा तो सुन कसुना भी अव्यय होता है। तो जैसे ये अव्यय, वैसे वो, जैसे वो नपुंसक लिंग अव्यय है, वैसे ये भी
वो तो समास में है ना स्वामी अव्यय समास में।
वो समास दो चार के सूत्र से नपुंसकलिंग होना है इसको नपुंसकलिंग किससे कहेंगे?
हैं
इसको समास नहीं है इसमें वो समास।
इसको
नहीं, उसकी कैसे हो गई अव्यय की नपुंसक?
वो समास है ना।
हाँ, ऐसे बोलो कि वो जो सूत्र है अलग है, अव्ययभाव समास की नपुंसक लिंग बताने वाला। मैंने कहा कि ये अव्यय है नपुंसक लिंग, और ये अव्यय नपुंसक लिंग क्यों नहीं? तो आप बोलिए उस अव्यय का नपुंसकत्व बताया है। सनपुंसकम के बाद अव्ययभावश्च सूत्र है। अव्ययभाव समास नपुंसक लिंग होता है, उससे उसको नपुंसक लिंग कर दिया है, फिर अरस्सो नपुंसक के प्रातिपदिक से ह्रस्व होता है। इसका किसी ने नपुंसकत्व बताया नहीं है, तो इसलिए ये यहाँ पर सु का लोप हो गया। ठीक है। कत्वा तो सुन कसुना, तो सुन प्रत्यय होता है भाव लक्षण स्थेण क्रियवत्सरिहूतमी जनेभ्यस तोसुन, उस सूत्र से तोसुन आता है। भाव लक्षित होता है जिसके द्वारा भाव लक्षण में वर्तमान स्था इण क्री, ये जो धातुएँ गिना रखी हैं, इन धातुओं से तोसुन प्रत्यय होता है। जैसे पुरा सूर्यस्य उदेतो राधेया उदेतो, यहाँ पर ना ये उदेतो राधेया को अलग अलग करेंगे तो उदेतः उदेतो हो आधेय, ये है वाक्य। उदय तो हो, ये र को हमने जब एक साथ संधि में लिखेंगे तो उदय तो राधेया, संधि विच्छेद करके लिखेंगे तो उदय तो हो आधेया। उत उपसर्ग है और इन धातु है और इन का अणय तो अलंतम चला जाएगा और तोसुन प्रत्यय हो गया, तोसुन का तोष बचा। अब देखिए,
भाव लक्षणों का
भाव लक्षित होता है जिसके द्वारा लक्ष्यते अनेन लक्षणम, भावस्य लक्षणम भाव लक्षणम, या भावो लक्ष्यते अनेन इति भाव है लक्षण जिसका,
अन्य
तो भाव मानी क्रिया, क्रिया लक्षित होती है जिसके द्वारा,
जिस अन्य क्रिया के द्वारा।
जिस दूसरी क्रिया के द्वारा। इन्होंने ये पूछा है कि इसमें समास क्या है भाव लक्षणे में। लक्ष्यते अनेन इति लक्षणम, ये तो लक्षण शब्द करण साधन लुट प्रत्यय है, और भाव का और लक्षण का षष्ठी समास कर लेंगे फिर। भावस्य लक्षणम, भाव को लक्षित करने वाला जो भाव लक्षण में वर्तमान जो धातु, भाव लक्षित होता है जिसके द्वारा, ऐसी क्या, ऐसी धातु, मानी ऐसी धातु जो किसी दूसरे भाव को, क्रिया को लक्षित करे। भाव क्रिया होती है तो भाव लक्षित है जिसके द्वारा उसमें वर्तमान कौन कौन सी स्था, इण, क्रियें, वदिचरी, हु, तमी, जनी, ये धातुएँ गिना दी। भाव लक्षण में ये वर्तमान धातुएँ हों तो इनसे तो सुन होता है। लक्ष्यते अनेन लक्षणम में लक्ष्य धातु से लुट प्रत्यय किया और लुट को अन हो गया। किस साधन में हुआ लुट? कर्ण साधन हुआ है। हैं? भाव में जो षष्ठी हुई है किस कारक में है? भावस्य लक्षणम में जो भाव शब्द में जो षष्ठी विभक्ति है ये किस कारक में है? ये भी बताना पड़ता है कि ये जो षष्ठी हुई है, षष्ठी जो होती है कई जगह कर्ता में होती है, षष्ठी कई जगह कर्म में होती है, षष्ठी कई जगह शेष संबंध में होती है। ये मुख्य विभाग हैं षष्ठी के, कर्तृषष्ठी, कर्मणि षष्ठी और संबंध षष्ठी। एक आध जगह करण में भी षष्ठी है, जैसे ज्यों विदर्थ से करणे, तो वहां करण में षष्ठी की हुई है। हम्म और एक विभाग और है, कर्म की शेषत्व विवक्षा, करण की शेषत्व विवक्षा। कर्म की शेषत्व विवक्षा में षष्ठी है, अर्थ कर्म का निकलेगा, षष्ठी हो रही है। कर्म की शेषत्व विवक्षा, करण की शेषत्व विवक्षा, जैसे ज्यो विदर्थ से करणे सर्पिशो जानीते, यहाँ करण की शेषत्व विवक्षा में षष्ठी है। बोलिए, करण की शेषत्व विवक्षा का मतलब है कि अर्थ तो करण का देगी पर विभक्ति षष्ठी दिखाई देगी। अधिगर दैशाम कर्मणि सूत्र है, कर्म की शेषत्व विवक्षा में षष्ठी होती है। क्रिया प्रतियत्ने कर्म की शेषत्व विवक्षा में षष्ठी होती है। रुजार्था नाम भावना नाम अज्वरे कर्म की शेषत्व विवक्षा में षष्ठी होती है। दिवस तदर्थ से दिव धातु के कर्म की शेषत्व विवक्षा में षष्ठी होती है। हैं? ये सब सूत्र जो हैं षष्ठी शेषे के बाद जो सूत्र आ रहे हैं, कर्तृकर्मणो कृति सूत्र तक, कर्तृकर्मणो सूत्र निकाल करके देखो अष्टाध्यायी का दूसरे अध्याय का तीसरा पद, षष्ठी शेषे से लेकर के और आगे कर्तृकर्मणो कृति एक सूत्र आ रहा है। इन बीच के सूत्रों में जो षष्ठी होती है वो कर्म की शेषत्व विवक्षा या करण की शेषत्व विवक्षा या अधिकरण की शेषत्व विवक्षा में षष्ठी होती है। समझ गए जी? कर्तृकर्मणो कृति से पहले पहले जैसे ये सूत्र है जो कृत्वोर्थ प्रयोग काले अधिकरणे, वो अधिकरण की शेषत्व विवक्षा में षष्ठी होगी। द्विकृत्वा अहनो भुंगते दिवसस्य भुंगते, दिन में दो बार खाता है ना, पर षष्ठी हो रही है, अर्थ तो दिन में और षष्ठी हो रही है। दिवसस्य द्विर्भुंगते,
नहीं जैसे
पंचकृत्वा दिवसस्य भुंगते।
अधिकरण की शेष विवक्षा ये मतलब क्या?
अधिकरण कारक की शेषत्व विवक्षा, अधिकरण कारक को अधिकरण कारक के रूप में नहीं कहेंगे, संबंध के रूप में कहेंगे। कर्म की शेषत्व विवक्षा का मतलब है कि वो जो षष्ठी है ना, विभक्ति तो षष्ठी सुनाई दे रही है, और अर्थ क्या है? कर्म कारक का। कर्म को कर्म के रूप में नहीं कह रहे, उसको शेष रूप में कह रहे हैं। शेष क्या होता है? जहाँ कर्मादि को कर्मादि के रूप में ना कहें वही शेष है। कर्मादि नाम अविवक्षा शेष। षष्ठी शेषे सूत्र में जो शेष पद है उसका क्या अर्थ होता है? कर्मादियों की जो अविवक्षा है ना, कर्मादि की कर्मादि के रूप में, कारक के रूप में विवक्षा ना करें, ठीक है। कर्मादि की कर्मादि तो कारक ही होते हैं, कर्मादि की कर्मादि के रूप में विवक्षा ना करें, कारक के रूप में विवक्षा ना करें तो वो शेष बन जाता है। तो कर्मादि की कर्मादि के रूप में विवक्षा नहीं करेंगे तो किस रूप में करेंगे विवक्षा? संबंध रूप में विवक्षा करेंगे।
जैसे माता का स्मरण करता है तो मातु स्मृति बोलेंगे तो स्मरण के साथ संबंध जोड़ दिया माता का। एक तो कहें मातरम स्मरति, देवदत्त माँ को स्मरण कर रहा है। जब सामान्य रूप से स्मरण करें तो मातरम स्मरति और उत्कंठापूर्वक स्मरण करेंगे तो षष्ठी होगी मातु स्मरति। हो भी सकता है नहीं भी, उत्कंठा का मतलब एकदम से व्यग्रता पूर्वक स्मरण करें। तो भाव लक्षण में वर्तमान, भावस्य लक्षणम में जो भावस्य में षष्ठी है वो, ये षष्ठी प्रकरण कितना लंबा है इसमें, ये तो बहुब्रीहि समास जैसे है ना, षष्ठी से से, से लेकर पूरे लास्ट तक ये षष्ठी चलती है। कर्मादि की अभिवक्षा शेष है ना, उससे पहले जो चल रहा है प्रकरण, जो आप षष्ठी से से सूत्र पर जो पहुँचे तो उससे पहले जो चीज आ गई है वही तो पकड़ेंगे, उससे जो बचेगा वो शेष कहलाएगा। तो कर्मादि की अभिवक्षा शेष होती है।
कर्म गुरु जी पहले में कर्म संजय करेंगे।
संजय क्या करेंगे? जैसे कर्मणि द्वितीया, करण तृतीया, करण होता है संप्रदान अपादान अधिकरण, ये जो कारक रूप जो अर्थ हैं इनको कर्म के रूप में हम नहीं कहना चाहते। वक्ता जो है कर्म के रूप में नहीं कहना चाहता। देखो जैसे राज्ञा पुरुषा है तो कहा कि कर्मादि के रूप में नहीं कहना चाहता। कर्मादि अर्थ तो यहाँ भी है, बताओ कैसे है? यहाँ कौन सा कौन सा अर्थ है? राजा पुरुषाय ददाति, राजा पुरुष को देता है। इस तरह से यहाँ करता, ये करता है, ये संप्रदान है, उसके रूप में नहीं कह रहे, इन दोनों को संबंध के रूप में कह रहे हैं। हैं? स्वस्वामी संबंध को बताया जा रहा है यहाँ पर, कर्ता और संप्रदान के रूप में नहीं कह रहे। एक और उदाहरण देता हूँ, देखो उससे पता लगेगा।
राजा षष्ठी में है ना?
हाँ जी, जैसे वृक्ष से शाखा, अब यहाँ पर कर्माधिकारक बताओ जी, यहाँ पर जो है ये वृक्ष अधिकरण कारक है, वृक्ष में शाखा, वृक्ष में शाखा, ये जो है व्यावहारिक प्रक्रिया में है।
अधिकरण का।
तार्किक प्रक्रिया में जो है शाखासु वृक्षो भवति, वृक्ष कर्ता कारक और शाखा अधिकरण कारक। तार्किक प्रक्रिया समझते हैं? तार्किक प्रक्रिया एक टेक्निकल शब्द है, नैयायिक प्रक्रिया को तार्किक प्रक्रिया बोलते हैं। हैं? नैयायिकों की जो प्रक्रिया है उसको तार्किक प्रक्रिया बोलते हैं। तो तार्किक प्रक्रिया में तो शाखा सुवृक्षो भवती, ऐसे बोलते हैं, अवयवों में अवयवी होता है। तार्किक प्रक्रिया में अवयवों में अवयवी, जैसे ये वस्त्र बताएँगे ना, तंतुषु पटा, कपालेशु घट, ऐसे बोलेंगे। लेकिन व्यावहारिक प्रक्रिया में, लोक व्यवहार की प्रक्रिया में, वृक्ष में शाखाएँ, वस्त्र में तंतु, घट में कपाल, ऐसे बोलेंगे। समझ गए अंतर? तो जब आप व्यावहारिक प्रक्रिया ले रहे हो तो वृक्ष अधिकरण है, शाखा करता है। और यदि आप तार्किक प्रक्रिया से देख रहे हो तो शाखा अधिकरण है और वृक्ष करता है। हा? तार्किक प्रक्रिया में अवयवों में अवयवी कहा जाता है। जब शाखा में वृक्ष देख रहे हैं, शाखा तो अवयव होते हैं ना, वृक्ष में शाखा तो ये व्यावहारिक लोक व्यवहार की प्रक्रिया है, शास्त्रीय प्रक्रिया है ना जो नैयायिकों की, उस प्रक्रिया में ऐसे नहीं देखते वृक्ष में शाखा, उसमें अवयवों के अंदर अवयवी को देखते हैं। हैं? जो अवयव है ना, ये पेड़ के जितने भी अवयव, इसके अंदर एक अवयवी, एक अलग पदार्थ देखते हैं। अवयवों में एक अवयवी पदार्थ देखते हैं। अवयव भी एक चीज है, उसके अंदर एक अवयवी पदार्थ देखते हैं। ठीक है,
राज्य पुरुष
राज्य पुरुषा में राजा करता है, पुरुष संप्रदान है। हम्म, षष्ठी जहाँ भी होगी इस तरह से दो कारक होंगे, तो दो कारक जरूर होंगे। फिर उसको उन कारकों के रूप में हम नहीं कहते, उन दोनों को संबंध के रूप में कहते हैं, जहाँ भी षष्ठी होगी। जैसे यहाँ हम कह रहे हैं वृक्ष और शाखा आपस में अवयव अवयवी के रूप में संबंधित हैं, ये कहेंगे। ये संबंध तो कई प्रकार के होते हैं, जैसे यहाँ पर अवयव अवयवी, ये अवयव है, ये अवयवी है, अवयव अवयवी के रूप में है ये संबंधित। संबंधित मानी को रिलेटेड विद ईच अदर, हैं, एक दूसरे के साथ रिलेटेड हो रहे हैं। और जो है हम बोलते हैं राज्य पुरुषा, तो यहाँ पर स्वस्वामी के रूप में एक दूसरे के साथ रिलेटेड हैं, हैं, ठीक है ना। जैसे हम यूँ कहें पिता का पुत्र, तो यहाँ पर पिता कौन सा कारक है और पुत्र कौन सा कारक है? पिता पुत्रम, पिता कर्ता कारक है, पुत्र जो है कर्म कारक है। पिता पुत्रम उत्पादयति या पिता पिता पुत्रम पालयति, पालयति जो है इस क्रिया की दृष्टि, कारक जो होता है किसी क्रिया की दृष्टि से होते हैं, ये बात भी दिमाग में बिठा लेना। जैसे हमने कहा कि राजा पुरुषाय ददाति, अब ददाति क्रिया हमने की, तो राजा कर्ता हो गया, पुरुष संप्रदान हो गया। वृक्ष से शाखा हमने कहा शाखासु वृक्ष अस्थि अस्थि क्रिया है ना?
जी।
तो उसकी दृष्टि से वृक्ष जो है कर्ता कारक हो गया। हमने बोला शाखासु वृक्षा तो शाखा जो है अधिकरण कारक है और वृक्ष है अस्थि या वृक्षे शाखा संति, वहाँ पर संति क्रिया होगी। कारक जो होते हैं वो क्रिया ज़रूर होती है, बिना क्रिया के कारक कुछ नहीं होता है।
कारक का मतलब ही यदि क्रिया यहाँ नहीं करता।
कारक का मतलब ही है उसकी अनवर्थता, उसकी जो संज्ञा है ना वो अनवर्थ संज्ञा है। कारक मानी क्रिया या निर्वर्तकम कारकम, क्रिया का निर्वर्तक कारक होता है। कारक शब्द जो है ये क्या कहता है? क्रिया का निर्वर्तक, क्रिया को बनाने वाला कारक होता है। हैं? क्रिया निष्पादकत्व कारकत्व, क्रिया निर्वर्तकत्व कारकत्व, क्रिया का निर्वर्तक कारक होता है, हैं? तो यहाँ पर षष्ठी जो होती है, ये एक व्याकरण की बहुत बड़ी मतलब बहुत ही एक ज़बरदस्त चीज़ है षष्ठी, व्याकरण पढ़ने वालों के लिए, हैं? इसलिए इतना लंबा प्रकरण रखा है पाणिनि ने षष्ठी को। सारे विभक्तियाँ थोड़ी छोटी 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 कर दी और षष्ठी को इतना लंबा कहना पड़ा। षष्ठी से से, से लेकर के पाद की समाप्ति तक षष्ठी चल रही है। तो एक ये होती है, देखो शेषत्व विवक्षा में षष्ठी होती है, हैं? कर्मादि कारकों की शेषत्व विवक्षा में षष्ठी होती है। फिर एक कर्तृ षष्ठी होती है, एक कर्म षष्ठी होती है। वहाँ शेषत्व विवक्षा नहीं है, वहाँ कर्ता में षष्ठी है, कर्म में षष्ठी है, ऐसे बोलते हैं। कर्ता में षष्ठी है, कर्म में षष्ठी है, ऐसे बोलते हैं। ये कर्तृकर्मणो कृति उभय प्राप्त कर्मणि जो सूत्र है ना, वो कर्ता में षष्ठी, कर्म में षष्ठी करते हैं।
जी।
तो भावस्य लक्षणम या भाव में जो षष्ठी है वो किसमें है? लक्षित होता है जिसके द्वारा वो लक्षण होता है। लक्षण का मतलब जिसके द्वारा लक्षित हो, तो वो भाव क्या चीज है?
क्रिया।
लक्षित होता है जिसके द्वारा उसको लक्षण कहते हैं। लक्ष्यते लक्षणम भावस्य लक्षणम, ये भावस्य में जो षष्ठी है ये कर्तृकर्मणों कृति से कर्म में षष्ठी मान लेंगे इसको। भाव को लक्षित करने वाला, भाव को जिसके द्वारा लक्षित किया जाता है, भाव को जिसके द्वारा लक्षित किया जाता है।